हेलो my dear students, कैसे हैं आप सभी? मैं आनंद एक बार फिर से welcome करता हूं आप सभी के इस चैनल पर। और गाइज आप सभी को बता दूं कि ये आज क्या चलेगा, तो आज चलेगा परसेंटेज, और परसेंटेज का पार्ट थर्ड यानी क्लास नंबर थर्ड है। अगर आप क्लास नंबर फर्स्ट को और क्लास नंबर सेकंड को नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए, उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे। वैसे भी आप वीडियो सेक्शन में जाकर Navy Pur Academy पर आप खोज सकते हो। तो गाइज एकदम बिल्कुल धांसू ट्रिक से हम चलेंगे और शुरू से लेकर लास्ट तक जो भी हमारे साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो आप सभी को बता दूं कि आप हमारे साथ जुड़ जाइए और पहली वीडियो और दूसरी वीडियो को देख लीजिएगा तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा समझ में आएगी। अगर नहीं भी देखेंगे फिर भी समझ में आएगा, लेकिन I will try hundred percent कि मैं अपना अच्छा दूं और आप सभी को समझ में आए हंड्रेड परसेंट। तो एकदम बिल्कुल धांसू ट्रिक के माध्यम से चलेंगे। और क्लास नंबर थर्ड है तो इसमें मैं ट्राई करता हूं कि आप सभी को हंड्रेड परसेंट समझ में आए। अगर नहीं भी समझ में आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सर हमें समझ में नहीं आया। तो भाई रोज़ की भांति आज भी हम कुछ भी स्टार्ट करने से पहले जानते हो कि हम बेसिक को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। तो परसेंटेज का जो रियल मीनिंग है, रियल मीनिंग परसेंटेज का क्या है, तो रियल मीनिंग जो परसेंटेज का है आप देख सकते हैं, यही परसेंटेज का रियल मीनिंग है, यानी प्रति प्रति सौ पर किसी भी चीज़ की वैल्यू निकालना, प्रति सौ पर किसी भी चीज़ की वैल्यू निकालना परसेंटेज कहलाता है। तो आते हैं कुछ बेसिक फ्रैक्शंस को हम देखेंगे। गाइज आप सभी तो जानते होंगे कि वन बाई टू क्या होता है, इसका इसका परसेंटेज फिफ्टी परसेंट हो, होता है। तो अगर पूछ देगा वन बाई थर्ड का परसेंटेज परसेंटेज वैल्यू कितना होता है तो thirty three is to one by three percent होता है। अगर कोई पूछ देगा वन का परसेंटेज वैल्यू क्या होता है तो वन का तो हंड्रेड परसेंट होता है, ये तो सभी कोई जानता है क्योंकि कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। और वन बाई फोर का मतलब आप सभी को पता होगा पच्चीस परसेंट होता है। और वन बाई फाइव का मतलब होता है बीस परसेंट होता है। और ये कैसे होता है, कुछ लोग कहेंगे जो नए जुड़े हुए हैं वो तो कहेंगे ही भाई कि कैसे होता है, तो उसको पहले हम समझ लेते हैं। देखिए कोई भी फ्रैक्शन, कोई भी फ्रैक्शन यानी इसको क्या बोलते हैं, इसको हिंदी में भिन्न बोलते हैं। कोई भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं, मान लीजिए यहाँ पर एक बटा चार है तो इसको प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना कर देते हैं। समझ गए बतिया? हाँ तो समझ गए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार पच्चीस परसेंट आ जाता हुआ। चल आगे बढ़ी जा।
वन बाई सिक्स इसका अगर आप परसेंटेज में निकालना चाहते हैं तो इसको फिर सौ से गुना करेंगे तो इसका हो जाएगा सोलह से ही दो बटा तीन परसेंट। कैसे होगा, कुछ लोग कहेंगे कैसे होगा, तो चलिए काट देते हैं इसको, इसको दो कर दिए, इसको कितना कर दिए बताइए, तो इसको पचास कर देंगे हम, सॉरी यहाँ पर तीन हो जाएगा। जानते हैं कैसे, क्योंकि हम दो से कटा रहे हैं और तीन से लिख रहे हैं। तो चलिए, तो यहाँ तीन होगा, पचास बटा तीन का मतलब क्या होता है, सोलह अड़तालीस या दो पचास, तो सोलह से ही दो बटा तीन हो जाएगा। बात समझ में आई। तो इस प्रकार वन का हो गया वन, वन बाई टू का हो गया पचास परसेंट, वन बाई थ्री का कितना हो गया तैंतीस सही, मैं आपको याद करवा दूंगा क्लास में ही गाइज। तो वन बाई फोर का कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा, और वन बाई फाइव का कितना हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। बात समझ में आएगा तभी लाइक करिएगा, अगर नहीं समझ में आएगा तो डिसलाइक करके आगे बढ़ जाइएगा। तो चलिए वन बाई सिक्स का क्या होगा, वन बाई सिक्स का होगा सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। वन बाई सेवन का क्या होगा तो चौदह सही दो बटा सात परसेंट होगा। वन बाई एट का क्या होगा, वन बाई एट का क्या होगा भाई मोरे, तो वन बाई एट का होगा बताइए प्यारे क्या होगा, तो साढ़े बारह परसेंट होगा। यानी साढ़े बारह परसेंट काहे लोग कहता है, बारह से ही एक बटा दो लिखता है। तो इसके लिए आपको मैं बता दूं कि बारह का बारह यहाँ लिख सकते हो, वन बाई टू का मतलब आप इसको जीरो पॉइंट फाइव ही ना कहते हैं, आधा ना कहते हैं, तो इसीलिए इसको साढ़े बारह परसेंट हम लोग बोलते हैं। यानी आप समझ गए होंगे वन बाई एट का क्या होता है, बारह सही एक बटा दो परसेंट होता है। इसी प्रकार वन बाई नाइन का क्या होता है, eleven is to one by nine percent होता है। और वन बाई टेन का क्या होता है, तो वन बाई टेन का होता है टेन परसेंट। तो ये तो बेसिक है, ये तो हमें आप, मैं आपको बता दिया कि आप सभी रिवीजन हो जाएगा, एक रिवीजन के तौर पर बता दिया, कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं था फिर भी मैं बता दिया। और देखिए मेन जो है, मैं ये क्यों बता रहा हूँ भाई, इसी पर आगे क्वेश्चंस बनेंगे। तो चलिए बीस परसेंट का क्या होता है, बीस परसेंट का क्या होता है, वन बाई फाइव होता है फ्रैक्शन। यहाँ दो सौ नहीं है, बीस प्रतिशत है। तो बीस प्रतिशत का क्या होता है, वन बाई फाइव। अगर कोई चालीस प्रतिशत कह देगा इसका बताइए, तो यहाँ दोगुना हो गया, यहाँ दोगुना हो गया, तो यहाँ भी दोगुना कर दीजिए, तो यहाँ भी टू बाई फाइव कर दीजिए। अगर कोई पूछ देगा साठ परसेंट का क्या होगा, तो यहाँ तेगुना कर दिए, यहाँ कितना कर दिए तीन गुना, तो यहाँ भी तीन गुना कर दीजिए, थ्री बाई फाइव हो जाएगा। ओवरऑल आप समझ गए होंगे। मान लीजिए यहाँ चालीस प्रतिशत का निकाल रहे हैं, तो टू बाई फाइव हो जाएगा। क्यों हो रहा है? क्योंकि देखिए बीस परसेंट, बीस प्रतिशत को हम दोगुना कर दे रहे हैं, दोगुना कर दे रहे हैं, तो यहाँ वन बाई फाइव होगा। इसको हम दोगुना करेंगे, दो से गुना कीजिएगा तो टू बाई फाइव हो जाएगा ना। हम थोड़ा दोबारा क्यों लिख दे रहे हैं आप सभी के, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा रफ वर्क हो जा रहा है। तो चलिए एक बार इसको पीडीएफ में दिखा देता हूँ। तो आप देख लीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं वही बात है, एक का हंड्रेड परसेंट, एक बटा दो को फिफ्टी परसेंट, एक बटा तीन को आप लिख सकते हैं तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, एक बटा चार को आप लिख सकते हैं पच्चीस परसेंट, और दो मान लीजिए, देखिए वही बात आ गया। यहाँ पर एक बात समझ लीजिए, यहाँ पर एक बटा तीन को तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट लिखा गया है, लेकिन छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट का फ्रैक्शन आपको कहीं क्वेश्चंस में यूज कर देगा। छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट आपको फ्रैक्शन तो आएगा ही नहीं, तो आप इसको गुना कीजिएगा, फिर गुना करके कटाइएगा छटेगा, फिर उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। इसलिए आप सभी को करना क्या है, थोड़ा दिमाग से चलना है। यहाँ पर देखिएगा कि ये कितना है, ये दोगुना है, ये परसेंटेज में दोगुना है, तो इसका जो फ्रैक्शन भी होगा दोगुना होगा। तो एक बटा तीन का दोगुना कीजिएगा तो दो बटा तीन। तो इसी तरीके से है, जैसे वन बाई फोर का आप यहाँ देख रहे हैं, वन बाई फोर का जैसे भाई आप देख रहे हैं वन बाई फोर का यहाँ क्या हो रहा है, वन बाई फोर का यहाँ पच्चीस प्रतिशत हो रहा है, तो यहाँ पचहत्तर परसेंट दिया हुआ है, पचहत्तर परसेंट निकालना है। अगर क्वेश्चन में कहीं पचहत्तर परसेंट दे दिया जाएगा तो फिर हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि नहीं, तो इसलिए हम रिलेट करना सीख लेते हैं। पच्चीस या पचहत्तर गुना तीन कर रहा है, परसेंट की वैल्यू में तीन गुना कर रहा है, तो फ्रैक्शन की भी वैल्यू में हम तीन गुना कर देंगे, तो एक बटा चार में तीन से गुना कीजिएगा तो तीन बटा चार हो जाएगा। इसी तरीके से रिलेट करके चलना है। तो आज भी हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, उससे पहले एक बार रिवाइज तो करवाना नहीं है क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा रिवाइज हो गया है। मेन एक और कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट को मैं पार्ट टू वाली वीडियो में बताया था, लेकिन आप लोग नए हैं तो जो नए हैं उसका नुकसान हो सकता है, इसलिए फिर से बता देता हूँ। मान लीजिए एक हमने मोबाइल लिया हूँ, तो मोबाइल अपने आप में क्या है, वो मोबाइल अपने आप में हंड्रेड परसेंट है, है कि नहीं। तो उसका जैसे आधा कर दीजिएगा देखिए मतलब फ्रैक्शन में आधा करेंगे, भिन्न को आधा करेंगे तो प्रतिशत को भी आधा करेंगे, तो इसको भी आधा कीजिएगा तो फिफ्टी परसेंट, तो इसको भी और आधा कर देते हैं तो एक बटा चार कर देते हैं, तो इसको भी और आधा कर देते हैं। ये याद करने का तरीका आप सीख लीजिएगा। इसको फिर आधा कीजिएगा तो एक बटा आठ हो जाएगा, एक बटा कितना हो जाएगा, एक बटा आठ हो जाएगा। और पच्चीस को आधा कीजिएगा तो साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा। बात समझ में आया, नहीं समझ में आया कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। हम लोग नौ नंबर क्वेश्चन तक किए थे गाइज, कितने नंबर क्वेश्चन तक किए थे, नौ नंबर। अब अब कब कर, अब कौन सा क्वेश्चन करना है, दसवां नंबर क्वेश्चन करना है। और बता दूं कि दसवां नंबर क्वेश्चन करना है आप सभी को, तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, पी प्लस क्यू का पंद्रह प्रतिशत बराबर पी माइनस क्यू का पच्चीस प्रतिशत है, तो पी क्यू का कितना है। वो ये सब तो बाद की चीज़ है, पहले जो रिलेशन दिया है उस रिलेशन को हम पहले लिख लेते हैं। तो लिखना क्या है, इसमें प्रतिशत से पहले प्रतिशत को हम हटा देते हैं। देखिए यहाँ पर हम प्रतिशत से प्रतिशत को कटा दिए, प्रतिशत से प्रतिशत कट गया, और ये जो है पंक्ति आई पाँच से कटा देते हैं, पाँच से कटा देता हूँ दोस्त, तो यहाँ पंक्ति आई पंद्रह हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ, यहाँ हो जाएगा तीन, और यहाँ फिर हो जाएगा क्या पचास पच्चीस, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा पाँच। और बाकी का काम करते हैं हम लोग। तो देखिए P plus Q इधर है और इसको हम इस साइड कर देते हैं, P minus Q हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, पाँच बटा तीन हो जाएगा। अगर आप लोग समझ गए होंगे तो अच्छी बात है, और नहीं तो आप इसको क्रॉस मल्टीपल भी करके समझ सकते हैं। तो चलिए, तो पहले इस सबको हमको इरेज करना पड़ेगा, तब ना हम आगे का बताएंगे। ध्यान दीजिएगा कि पाँच बटा तीन आ चुका है हम लोग का। तो गाइज पी प्लस क्यू बटा पी माइनस क्यू बराबर पाँच बटा तीन आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर पी का वैल्यू आप चार मान लीजिएगा, क्यू का वैल्यू एक मान लीजिएगा, तो ये पाँच हो जाएगा, और पाँच में से एक, पाँच, ये पाँच में से, सॉरी ये चार में से एक अगर घटा दीजिएगा, पी हम लोग चार माने हैं, चार में से एक घटा दीजिएगा तीन माने हो जाएगा। खैर हम लोग इससे मतलब नहीं है, हम लोग क्रॉस मल्टीपल ही कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा, three P plus three Q बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा पाँच पी, पाँच पी माइनस पाँच क्यू हो जाएगा, यही ना। तो देखिए देखना क्या है, ये पाँच पी है और ये तीन पी है, ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है, इसको उन्हें टेलते हैं माइनस में, तो बचेगा क्या, बचेगा टू पी, है कि नहीं। बढ़ते हैं आगे, देखिए ये प्लस में है और गाइज देखिए हम इसको तो उस साइड लेकर चल गए हैं, आर एच एस में लेकर चले गए पी वाले को, तो क्यू वाले को हम एल एच एस में ला देते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में लाते हैं, ये माइनस में उधर जाकर क्या हो जाएगा प्लस में, तीन गो क्यू पाँच गो क्यू क्या हो जाएगा, आठ गो क्यू हो जाएगा, दो एकम दो, दो चौका आठ, यानी पी बाई क्यू बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा चार हो जाएगा। ओवरऑल आप सभी देख सकते हो क्या हुआ, P upon Q equals to one by four हो गया। इस तरीके से option number D right answer हो जाएगा। नहीं है तो आप एक बार सोल्व कर सकते हो। वन बाई देखिए क्वेश्चंस क्या किया, क्वेश्चंस क्या बोल रहा है, पी क्यू का कितना परसेंट है, जो पी है क्यू, पी क्यू का कितना परसेंट है। और कुछ लोग का कहना होगा कि पी बरा ये ऑप्शन नंबर डी आ रहा है लेकिन कैसे आएगा, तो हम आप सभी को बताए थे कि पी इक्वल्स टू चार आ गया था और क्यू इक्वल्स टू कितना आया था, एक आया था, यही है ना गाइस। तो आप सभी देख सकते हैं कि क्या क्वेश्चन कर रहा है, पी क्यू का कितना परसेंट है, तो पी चार है और क्यू है एक, इंटू हंड्रेड कीजिएगा तो चार तो चार सौ। इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से, नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस तरीके का सवाल पूछा जाता है, ए का तीस प्रतिशत, ए का तीस प्रतिशत का मतलब तीस प्रतिशत को आप तीन बटा दस लिखते हैं और बी का जीरो पॉइंट टू फाइव, तो इसको two zero point two five को एक बटा चार लिखते हैं और इसको सी का एक बटा पाँच को आप एक बटा पाँच लिखते हैं। तो इसको हमको क्या करना है, रेशियो में निकालना है।
ये तो ए बी सी ये सबसे हम लोग का कोई मतलब नहीं है, हम लोग का रेशियो में निकालना है। ए अनुपात बी अनुपात जो निकलेगा इसी में निकलेगा और का डी ई एफ नहीं आ जाएगा, ये है कि नहीं। तो चलिए आते हैं, बढ़ते हैं आगे। स्टेप क्या लेंगे, पहले हम इसको उलट देंगे। मान लीजिए कोई के के बराबर मानेंगे तो आखिर उलटना पड़ेगा, इसलिए हम लोग को करना क्या है कि सबसे पहले हम लोग उलट देते हैं, बिना के माने ये सब करेंगे तो ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। तो चार बटा एक और ये पाँच बटा एक। देखिए सबसे पहले देखिए जब एक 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 रहेगा तो यही आंसर हो जाएगा, और जब यहाँ दो तीन किस्म का रहेगा एक जैसा रहेगा तो वही आंसर हो जाएगा, जब नहीं रहेगा तो क्या करना होगा, तो फिर इस सब का हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन एलसीएम हो गया, तो तीन से कट गया एक मात्र में, तो दस का दस रह जाएगा, और ये तीन बार में गया तो ये बारह हो जाएगा, और ये भी तीन बार में गया तो ये पंद्रह हो गया। तो दस, दस रेशियो बारह रेशियो पंद्रह कौन है, तो ऑप्शन नंबर सी है। इस प्रकार option number C right answer हो जाएगा। तो करना क्या है, इसको पलट देना है। इसका मान लीजिए तीन बटा दस हुआ, इसका एक बटा चार हुआ और इसका एक बटा पाँच हुआ, तो इसको पहले पलट देना है। पलट देने के बाद उसके बाद एलसीएम ले लेना है। एलसीएम तीन हो गया, और क्या करना है उसके बाद एलसीएम से पहले आप देखिए तो ये एक बार में कट गया तो दस हो जाएगा, और ये तीन बार में गया तो बारह हो जाएगा, और ये तीन बार में गया तो पंद्रह हो जाएगा। इस तरीके से करना है। बात समझ में आई? तो आगे बढ़ते हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। जैसे ये क्वेश्चन नंबर बारह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो कोई भी संख्या है सौ की नब नाइन्टी परसेंट से कोई भी संख्या है सौ मान लीजिए, वो संख्या गिवन है सौ, और सौ को हमको क्या करना है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट नब्बे बटा सौ हो गया, और से चालीस प्रतिशत कम है, से चालीस प्रतिशत कम है, इसको हम चालीस प्रतिशत कम है यानी सिक्सटी अपॉन हंड्रेड कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं। तो चलिए तो ये कटा देते हैं, दो जीरो से दो जीरो कट गया, और ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, नौ छक चौवन, फिफ्टी फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी एट्टी फोर लिखा गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा fifty four, option number B हो जाएगा राइट आंसर। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर तेरह, पहले क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। दो घंटे पैंतालीस मिनट, मतलब दो दो घंटे पैंतालीस मिनट एक दिन का कितना प्रतिशत है, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, एक दिन में चौबीस घंटे हैं, सभी को पता है, जानवर को भी यहाँ तक पता होगा कि चौबीस घंटे होते हैं, क्योंकि यहाँ देखिए पहले हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं घंटे में, मिनट वाले को घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो पैंतालीस बटा साठ कीजिएगा तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौका साठ, यानी दो सही तीन बटा चार। इसको आप कीजिएगा चार दूनी आठ, आठ ग्यारह बटा चार हो जाएगा। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं ग्यारह बटे चार बटे कीजिएगा, बटे कीजिएगा मान लीजिए चौबीस कीजिएगा तो ये फिर पलट जाएगा। तो इस तरीके से ग्यारह बटे चार गुना एक बटा चौबीस गुना हंड्रेड, तो ग्यारह सौ में छियानवे से आप भाग कीजिएगा, ग्यारह सौ सॉरी ग्यारह, इसको देखिए यहाँ देखिए ग्यारह सौ में आप छियानवे से भाग कीजिएगा तो ग्यारह point four six sorry four five इसका राइट आंसर आएगा। एक बार आप करके देख लीजिएगा, नहीं होगा तो कमेंट कर दीजिएगा। ये चौदह नंबर क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, आप इसको एच डब्ल्यू में लिख लीजिए, आप इसको एच डब्ल्यू में लिख लीजिए और कमेंट करके बताइएगा। हम देखेंगे कि कौन-कौन बच्चा कमेंट कर रहा है, कौन-कौन नहीं कर रहा है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गाइज इस तरीके का क्वेश्चन हमने करवाया है, जिस तरीके का क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा है, ए का बीस प्रतिशत। सबसे पहले ए से बी से या सी से मतलब नहीं होता, जब रेशियो में बताना हो तो बीस परसेंट को वन बाई फाइव लिख सकते हैं और इसको तीन बटा दस लिख सकते हैं, तीस को तीस प्रतिशत को, और इसको एक बटा छः लिख सकते हैं। पलट देते हैं, पाँच बटा एक, दस बटा तीन और छः बटा एक। यहाँ फिर एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यहाँ तीन मात्र में जाएगा तो पंद्रह हो जाएगा, यहाँ दस हो जाएगा और यहाँ छत्रीय अठारह हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह रेशियो दस रेशियो अठारह, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। और आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।